श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, कल 9 जुलाई को दशमी तिथि है शनिवार की, और ये दशमी तिथि बहुत खास है क्योंकि देवशयनी एकादशी के पहले आने वाली ये जो दशमी है, जो दशमी तिथि है वो शनिवार के दिन है। इसीलिए आज के दिन केवल एक पीपल का पत्ता और एक काली मिर्ची से बहुत ही अचूक उपाय आपको करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, ये जो उपाय है उन लोगों को करना चाहिए जिन लोगों को बार-बार नजर लग जाती है, जिन लोगों के जीवन में बार-बार कोई ना कोई विघ्न आते हैं, जिन लोगों को धन कमाने में कोई ना कोई विपदा अड़चने आती रहती है, नौकरी नहीं लग पा रही है, तो उन लोगों को ये उपाय जरूर करना चाहिए। कोई भी विपदा, किसी भी प्रकार की विपदा अगर उनके जीवन में निरंतर रूप से चली आ रही है तो उन लोगों को ये उपाय करना चाहिए। देखिए, आपको क्या करना है, आपके घर में एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना है आपको और एक काली मिर्ची लेना है और उस काली मिर्ची को आपके सीधे हाथ में रख लेना है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 11 बार जाप करना है, ओम नमः शिवाय का भी 11 बार आपको जाप करना है। और उसके बाद ये जो काली मिर्ची है इसे चूर करके, मतलब चूरा करके इसको जल के पात्र के अंदर आपको पूरी डाल देनी है। ठीक है, जो भी विपदा है, जो भी संकट है जीवन में आपको बोलना है। यदि बार-बार नजर लग जाती है, बार-बार बीमार पड़ते हैं तो वो सब दूर हो, ऐसी प्रार्थना करके आपको ये काली मिर्ची डाल देना है। ध्यान रखिए, देवशयनी एकादशी के बाद भगवान विष्णु निंद्रा में चले जाएंगे और उसके पहले ये जो द्वादशी तिथि है शनिवार के दिन, इसीलिए आपको ये उपाय जरूर करना है। अब आपको क्या करना है, ये जो लोटा है ये ले जा करके आपको पीपल के वृक्ष के वहां पर जाना है और वहां से आपको एक पीपल का पत्ता ले लेना है। ठीक है, एक पीपल का पत्ता ले लें, जमीन पर गिरा हो तो वो भी ले सकते हैं। उसके बाद क्या करेंगे आप, थोड़ा सा जो जल है पीपल के वृक्ष के अंदर आपको अर्पित करना है, जड़ में आपको अर्पित करना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए। जो भी जीवन में संकट है, रोग है, उसे दूर करने की आपको प्रार्थना करनी है। अब जो पीपल का पत्ता आपने जो उठाया है उसे थोड़ा सा जो जल लेकर के गए हैं उसी से थोड़ा सा जल आपको डालना है और उसे शुद्ध करना है। अब बिल्कुल ध्यान से सुनना, इस पीपल के पत्ते को आपको शिवलिंग पर चढ़ाना है। तो आप शिव जी के मंदिर में जाएंगे और शिवलिंग पर इस प्रकार से आपको चढ़ाना है। देखिए, वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इस प्रकार से आपको ये चढ़ाना है। और जब चढ़ाएंगे ना आप, तब आपको पीपलेश्वर महादेव का स्मरण करना है। जो आधा लोटा जल है वो आपको पीपल के पत्ते के ऊपर चढ़ा देना है, है पीपलेश्वर महादेव का नाम स्मरण करते हुए, और जीवन में जो भी विघ्न आ रहे हैं उन्हें दूर करने की प्रार्थना करनी है और ओम नमः शिवाय का आपको जाप करना है कम से कम 11 बार। बस इस प्रकार से आपको एक क्रिया करनी है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।